वोम स्टाइल बिर्यानी इसके लिए मैं सबसे बले लूँगा देशी घी पत्ता दालचीनी जावित्री काली मिरच छोटी लाई ची और एक मोटी लाई ची और साथ ही मैं इसमें डाल दूगा मैं जीरा जीरा क्राकल होता ही जाएगा इसमें प्याज मैंने चौप प्याज ल अब मैं इसमें डालूँगा अजग लस्टन का पेस्ट लेखिये मसाला बूनने का तरीका एक ही है और कैसे बूनना है वो कितना बूनना वो चीज का आपको सबसे ज्यादा ध्यान रखना है चाहिए आप कोई भी सबजी बनाएं कोई भी डिश बनाएं मसाला इंडियन आइस जो है इस इंडियन तरीका एक ही है कुछ रेसिपीज होती है जिनके अंदर के मसाला जो है कम बूना जाता है और अब इसमें जाएगा टमाटर तोड़ा सा पानी और हम इसको अच्छी तरीके से बूनेंगे और इस टेंपे मैं इसमें मसाले भी डाल दनिया पाउडर, जीरा पाउडर, भल्दी, थोड़ी सी कसूरी मेथी और आज मैं तो किचन केंग का भी यूज़ कर रहा हूं थोड़ा सा किचन केंग और स्पाइसी करने के लिए थोड़ी सी हरी मिलच बेसिकली यह जो है एक तरीके से आप चिकन पुलाओ कह सकते हैं होम और इसी देगी मेरेच अधर कल अच्छा और हरा धनिया और फिर थोड़ा सा पानी और डालूँगा अब इसके अंदर में चिकन को भूनूँगा यह मैंने एक चिकन लिया है साड़े साथ सो ग्राम का नमक थोड़ा तो दहीं डाला मैंने इसके अंदर और अब मैं इसको पास से साथ मिनट के लिए ड़के रख दूँगा थाकि हमारा चिकन जो है गल जाए ध्यान रखिए चिकन को सत्तर से सत्तर परसंट से उपर नहीं बगाना आपको चिकन हमारा पक चुका है इसमें सत्तर परसंट के करीब और आप जो है मैं इसमें डाल दूँगा चावल और डालेंगे इसमें पानी पानी उतना ही डाली है जितना चावल को ज़रुआ था क्योंकि चावल पहले से भी मैंने दो घंटे भी होगे लखा है और अब मैं इसको ढख दूँगा यह देखिए हमारा जो पुलाओ पक रहा है इसको भी 15 मिनिट के करीब लगेगे पकने में तो मैं इसको ढख रहा हूँ और ग्यास को जो है हलका कर दूँगा थोड़ा सा वेट रख देते हैं इसके उपर बस हमारा जो चिकन पुलाओ है बेसिकली पांच मीनिट और लगेंगे बस सर्व करने के लिए ताकि इसका पानी सारा सूख जाए और हम इसको सर्व करेंगे अब मैं इसको सर्व करूँगा हम इसे खेंगे चिकन जटका बिर्यानी मतलब फड़ा फट घर में आप इसको रेडी कर सकते हैं और कोई ज्यादा टाइम भी नी चाहिए और ज्यादा इंग्रीडेंट्स भी नी चाहिए और नहीं कोई ज्यादा मसाले चाहिए यह तयार है अब मैं इसको जो है गानिश कर हुआ हरे धनिये के साथ और अद्रक्यल अच्छे के साथ हमारी छिकन जटका बिर्यानी रेडी है और अगर